नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
बिग बॉस ओटीटी टू के विनर और यू-ट्यूबर एल्विश यादव की मुश्किलें बढ़ सकती है। नोएडा के सेक्टर उनपचास थाने में यू-ट्यूबर एल्विश यादव के खिलाफ केस दर्ज किया गया है। दरअसल नोएडा पुलिस और वन विभाग की टीम ने पाँच सपेरे गिरफ्तार किए हैं। उनके पास से पाँच कोबरा और कुछ पॉइजन बरामद हुआ है। सपेरे ने बताया कि वो एल्विश यादव को स्नैक बाइट सप्लाई करते थे। वन विभाग की टीम के इनपुट के बाद यह कार्रवाई की गई है। बताया जा रहा है कि मेनका गांधी द्वारा संचालित एक एनजीओ ने स्टिंग ऑपरेशन कर नोएडा पुलिस को शिकायत दी थी, जिस पर पुलिस ने ये एक्शन लिया है। वहीं रेव पार्टी में सांप का जहर और विदेशी लड़कियों को सप्लाई करने के आरोप में गिरफ्तार पाँच आरोपियों से जब पूछताछ की गई तो उन्होंने यू-ट्यूबर एल्विश यादव को गैंग से जुड़े होने की बात कही। इस गैंग के कब्जे से नौ सांप और सांपों का जहर मिला, जिसमें से पाँच कोबरा और बाकी अलग-अलग प्रजाति के हैं। पुलिस का कहना है कि हमने इस बाबत मामला दर्ज किया है, जिसमें एल्विश यादव का नाम शामिल है। हालाँकि अभी उनकी गिरफ्तारी नहीं हुई है। सभी सांपों को वन विभाग को सौंप दिया गया है। सांसद मेनका गांधी द्वारा संचालित।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।